दोस्तों, अगर हमारी वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा ताकि हमको पता चल सके और इस रेड वाले सब्सक्राइब के बटन को दबा दीजिएगा ताकि आप सब्सक्राइब्ड हो जाएं और बेल आइकन आएगी उसे भी दबा देना।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा देना ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। आपको नोटिफिकेशन और हमको मोटिवेशन मिला करे नई और अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में जो एप्लीकेशन बताने वाला हूँ उसकी लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप उसे यूज़ कर सकते हैं। अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ कर लीजिएगा। ओके दोस्तों, अब दोस्तों इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपने अगर अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लीजिएगा और comment करके बताइएगा कैसी लगती है वीडियो। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आज की वीडियो जो मैं बताने वाला हूँ, आज की वीडियो में जो ऐप है वो काफ़ी अमेजिंग है। उसमें दोस्तों आपको कभी ना कभी वीडियो recording की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन कभी-कभी आपको secret वीडियो recording की ज़रूरत पड़ जाती है। दोस्तों ध्यान रखिएगा, इस एप्लीकेशन का मिसयूज़ आपने नहीं करना है। ये वीडियो मैं सिर्फ इंटरटेनमेंट पर्पस और एजुकेशनल पर्पस के लिए बना रहा हूँ। ओके दोस्तों, secret वीडियो recording क्या होता है? secret वीडियो recording या फिर आप किसी के साथ मतलब कोई मजाक करना चाहते हैं उस बेसिस पे बनाना चाहते हैं, या फिर स्टिंग ऑपरेशन कर रहे हैं उस बेसिस पे बनाना चाहते हैं, तो आप इस ऐप का यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, क्योंकि दोस्तों मोबाइल में आप जब भी recording चालू करते हैं दोस्तों तो क्या होता है मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। जैसे ही आप कैमरा चालू करते हैं दोस्तों तो आपको इस तरीके से कैमरा चालू करना होता है और आपकी स्क्रीन पे ये कैमरा चालू हो जाता है और आप इसे हटा देते हैं तो ये हट जाता है। अब ये recording इस तरीके से बंद हो जाती है। इसके लिए आपको recording बटन दबाना होता है। लेकिन दोस्तों what if अगर मैं आपसे कहूँ कि आपके मोबाइल की जो recording है वो भी चालू रहेगी और आपकी स्क्रीन पे आपको जो करना है वो भी आप कर सकते हैं। Is it possible? तो दोस्तों with this application this is possible. Okay दोस्तों, आप कैसे कर सकते हैं मैं आपको बताऊंगा। ये एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको बता चुका हूं आपको कहां से इंस्टॉल करना है। अब आप इस एप्लीकेशन को खोल लेंगे दोस्तों। आप जैसे ही इस एप्लीकेशन को खोलेंगे दोस्तों, पहले तो ये आपसे परमिशन मांगेगा, आपने परमिशन दे देनी है। ओके दोस्तों, यहाँ पे कुछ ऑप्शन देखने को मिलते हैं, date, time, repeat every day. Okay दोस्तों, ड्यूरेशन, ड्यूरेशन अगर आप बढ़ाना चाहते हैं तो ड्यूरेशन बढ़ा सकते हैं जितनी आपने बढ़ानी है। ओके दोस्तों, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ you should set less than thirty minute to avoid file crash. Okay दोस्तों, क्योंकि तीस मिनट से ज़्यादा होगी तो फाइल क्रैश हो जाएगी, तो इन्होंने तीस मिनट का यहाँ पे दे रखा है टाइम। ओके दोस्तों,
और दोस्तों इसके अलावा आप शेड्यूल करना चाहते हैं, स्केड्यूल अगर आप करेंगे तो वो स्केड्यूल भी आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अपने अकॉर्डिंगली। ओके दोस्तों, यहाँ से सब कुछ सेट करके स्केड्यूल कर सकते हैं उस recording को। ओके दोस्तों, जैसे कि आपको किसी के साथ प्रैंक करना है तो स्केड्यूल कर सकते हैं यहाँ पे। ओके दोस्तों, तो इसे आप इस तरीके से प्लेस कर दीजिए कैमरा को और स्केड्यूल कर सकते हैं। देन दोस्तों इसके अलावा यहाँ पे आपको कैमरा का ऑप्शन दिखेगा, आप यहाँ पे बीच पे रेड कलर पे क्लिक करेंगे। ओके दोस्तों, रेड कलर पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे, मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से। पहले मैं आपको सेटिंग बता देता हूँ। यहाँ पे गैलरी देखने को मिल जाएगी, गैलरी में सारी recording जाती हैं। गैलरी जैसे ही खोलेंगे तो आपको recording देखने को मिल जाएंगी।
दोस्तों अगर आप सिर्फ मोबाइल नंबर से किसी का पता करना चाह रहे हो कि अभी वो कहाँ पर है।
तो ऐड को हटा दीजिएगा। ओके दोस्तों, फ्री है ये एप्लीकेशन, बस ऐड यहाँ पे आते हैं और ऐड भी ज़्यादा नहीं आते हैं तो आप ज़्यादा बोर नहीं होंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ये recording यहाँ पे कुछ पड़ी हुई है। ओके दोस्तों, अब मैं बताऊंगा कैसे ये काम करती है। इसके अलावा वीडियो ट्रिमर का भी ऑप्शन यहाँ पे गिवन है। ओके दोस्तों, फ़ोटो सेटिंग, फ़ोटो सेटिंग का भी यहाँ पे ऑप्शन गिवन है फ़ोटो क्लिकिंग के लिए, लेकिन अभी हम आपको बताएंगे वीडियो के लिए, क्योंकि इस एप्लीकेशन को आप जैसे ही इंस्टॉल करेंगे ये दो और एप्लीकेशन आपको अपने आप ही इंस्टॉल करके दे देगा, एक वीडियो का, एक फ़ोटो क्लिकिंग का, जो कि आप दोनों कर सकते हैं। अगर आपको फ़ोटो खींचना है तो वो भी कर सकते हैं, वीडियो बनानी है तो वो भी कर सकते हैं। फ़ोटो खींचने के लिए अलग प्रोसीजर है, लेकिन मैं आपको वीडियो के बारे में आज बताऊँगा। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों, यहाँ पे आप जैसे ही आएंगे यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा वीडियो का ऑप्शन रेड कलर का। अब दोस्तों मैं जैसे ही इस पर क्लिक करूँगा ये फ़ोन वाइब्रेट होगा एक सेकंड के लिए। अब मैं स्क्रीन से हटा दूंगा। अब आपको जो करना है अपनी स्क्रीन पे वो आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, recording बैकग्राउंड में चलती रहेगी। ओके, और उसके अलावा दोस्तों अगर आप अपने फ़ोन को बंद भी कर देंगे, बंद कहने से मतलब है स्क्रीन ऑफ कर देंगे, तो भी ये recording चलती रहेगी, लेकिन आपने स्विच ऑफ नहीं करना है फ़ोन अपना। स्विच ऑफ करेंगे तो माइट भी ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। स्विच ऑफ नहीं करना है, बस आपको स्क्रीन बंद कर देनी है। ओके दोस्तों, और recording आपकी चालू रहेगी। अब दोस्तों मैं आपको इसका प्रोसीजर दिखा दिया है काफ़ी। अब मैं इस एप्लीकेशन को जैसे ही खोलूंगा, देखिए ये पैंतीस सेकंड की recording हो गई है। इसे मैं बंद कर देता हूँ। ओके दोस्तों, बंद करने के बाद इसे सेव कर देंगे, ये सेव भी हो जाएगा। इसे दोबारा चालू करना चाहते हैं तो दोबारा चालू कर लेंगे आप। ओके दोस्तों, अब ये दूसरी recording चालू हो गई है। ओके दोस्तों, अब मैं जाता हूँ गैलरी पे। ओके दोस्तों, गैलरी पे जैसे ही जाएंगे देखते हैं recording कहाँ आई है, कैसे आई है। ओके दोस्तों, गैलरी पे जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पे देख सकते हैं सैंतीस सेकंड की एक recording आई है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इसको इजीली तरीके से देख सकते हैं।
ये फ़ोन वाइब्रेट होगा एक सेकंड के लिए। अब।
देखा दोस्तों, ये recording हुई है और ये पूरी recording हुई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ओके दोस्तों, जब हमने स्क्रीन बंद किया है तो ये सैंतीस सेकंड आपको बता रहा है, तो ऑब्वियसली ये recording हुई है। ओके दोस्तों, तो ये काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको जानना है फ़ोटो इसका कैसे खींच सकते हैं तो मुझे comment करके बताइएगा, फ़ोटो किस तरीके से स्क्रीन ऑफ पर भी खींच सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अगर ये video आपको ज़रा से भी पसंद आई है तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट video में ऐसे ही अमेजिंग tips, tricks और नई नई वीडियोस में नई नई ऐप्स के साथ। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।